हेलो उस्तुम मैं हुरेज़त बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इस न्यूव वीडियो में दोस्तों प्रेशर कुकर तो आपने हमीशा ही देखा होगा यूज भी क्या होगा रोज खाना बनता ही बनता है लेकिन जब प्रेशर कुकर के अंदर प्रेशर जब बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो अचानक से सीटी निकलती है और सारे घर वाले उस तरफ दोड़ते हैं कि यार कुकर को बंद कर देता है अब यही कुकर जो है अश्मिता आने वाले एपिसोड में बनने वाली है और अंदर इतना ज़्यादा प्रेशर भड़ चुका है और जब वो प्रेशर भार निकलने वाला है न तो बड़े बड़े लोग जो है बोसले परिवार के वो सोचने वाला है भईया यह क्या हो गया और आकिरकार यह सब मतलब पॉसिबल कैसे हो गया इतने साल उसे तो उनकी जबान नहीं खुली आप देखो यहाँ पर सई चवान जाची पकी जबान ये बात तो सवी ने साबित कर दी इशान बाई साब अपनी किये पर घर शर्मिंदा है कि उसे एक टांग पर खड़े रहने के लिए क्यों कहा दिया और यहाँ पर सवी ने एक टांग पर खड़े रहे कर बता दिया इशान को कि हलके में ना लईयो क्योंकि एसीपी विराट चावान की बेटी हूँ सही जूशी की बेटी हूँ कभीशनर सर मेरे अंकल लगते हैं और यह बात निशिकान तो और यशुन को किस तरीके से परिशान कर रही है यह आज का एपिसोड देखकर पता चल गया अब कली आप में से बहुत सारे लोग है ना कमेंट कर रहे थी कि यह सुप्रीम कोट है कौन सा कोट है हमें बताई हाई कोट है क्योंकि ऐसे इसे कानून तो वहीं पर लागू होते हैं यहां कौन सी चीजे चल रही है अब यहां आज के एपिसोड में जच साब माफ कीज़ेगा येश्वन भी कुछ इस तरीके से ही बोलता है कितनी देर बात हुई क्या बात हुई मुझे बताओ अब यार देखो कितनी देर क्या बात हुई यह चीजे कौन याद रखता हो इतने सालों बाद मिले हैं क्या ही बात हुई होगी कैसी हो क्या हो वगरा वगरा पर उने तो सारी चीज़े जाननी है लेकिन ये उनकी जो डर है ये हम सभी को पसंद आया क्योंकि हम सभी को मालूम है जब बात Commissioner के आ जाती है तो बड़े-बड़ो के हालत खराब हो जाती है और यहाँ पर उनको लग रहा थागी किड़नेपिंग वाली बात कमिशनर के कानों तक पहुँच गई तो रिटायरी क्यों ना हो कमिशनर लेकिन बहुत कुछ उखार सकता है और बहुत कुछ हमारे साथ कर सकता है कमिशनर वेल सभी जो है वो अच्छी है इतनी तरीके से बूसले वालों को परिशान नहीं करने वाली है पर आने वाले एपिसूड के अंदर एक नहीं कहानी की शुरुवात आपको देखने को मिल रही है क्योंकि यहाँ पर आने वाले एपिसूड में शिखा और रश्मिता दोनों ही पूरी तरीके से टर्ण होने वाली है पॉजिटिव अभी भी पॉजिटिव है पर वो कमजोर दिखाएंगे यह बहुत सभी का साथ नहीं दे पाती है पर आने वाले एपिसूड के अंदर वो पूरी तरीके से साथ देते वे नजर आएगी सभी का और यहाँ पर दो टीम ज जल्द ही आपको खुलते वे नजर आएगी क्योंकि उन्हें भी समझ में आ जाएगा कि अगर इसी तरीकी से घर में सब कुछ चलता रहा तो हमेशा यह अत्याचार सहन करना ही पड़ेगा और आकरकार अक्का साहिब की नीचे दब कर रहना ही पड़ेगा अब यहाँ पर य यही है कि आने वाले एपिसोड में शिखा और अश्मिता को एक पूरी अच्छा नजरिया और पूरी तरीके से जस्टिस जो है हमारी सवी दिलाते वे नजर आएगी यानि कि बोस्ते परिवार के लोगों ने कहा है ना कि जब सक रिसेप्शन नहीं हो जाता तब तक यहाँ पर सवी कॉलेज नहीं जाएगी अपने पैर पर कुलाडी मारने वाला काम वो खुद कर चुके हैं क्योंकि सवी का घर में रहना ही उनके लिए सबसे बड़ी पाबंदी बन जाएगी क्योंकि हर एक गलत कांड में हर एक गलत कदम में सवी उनको रोकते वे नजर आएगी औ और घर वालों को लगेगा कि ये कॉलेज में तमाशा ना कर रही है लेकिन इसने घर में वो ही तमाशे करने शुरू कर दिये हैं और जब गलत को कह देते हैं कि आप गलत हैं तो गलत को बहुत बुरा लगता है और यहाँ पर दूरवा दो-तिन दिन से नहीं है स्क्रीन कई बार विलेन कुछ इस तरीके से हो जाते हैं कि वो विलेन भी नहीं लगते हैं बस वो आंखों में चुबने लग जाते हैं और दूरुवा के करदार को सील के मेकर्स ने कुछ ऐसा बना दिया है वैल एक एक्टर के नजरी से देखें तो बहुत कमाल का करदार निभाया ह तबी तो विलेन के तोर पर लोगों ने बिलकुल उनको हेट देना पसंद कर दिया है तो रियल लाइफ जो एक्टरस उनका करदार निभा रही है उनको तो सिल्यूट है बहुत कमाल का करदार उन्होंने अदा किया है पर सीरेल के अंदर जो दूरुवा का करदार है वो लो तो सभी को रोकना और reception होने वाला है काफी grand होगा, serial के makers I think इसके तैयारिया कर रहे हैं, इसलिए जो है इसमें थोड़ सा वक्त लग रहा है, वरना आप सभी को बताएगी, शादिया भी एक एक दिन में serial के makers निप्टा देते हैं, और चठ मंगनी पठ ब्याव वाला सीन भी होते हैं serial के अंदर, पर यहां पर reception अब उनसे पूरी तरीके से organize नहीं हो रहा, आपको अच्छी तरीके से याद होगा, एक बार रिवाव और इशान की शादी की टाइम पर पंडिजी आये थे, उन्होंने कहा था कि मंगलवार का मूरत है, उसके बाद साल बड़ शादी नहीं हो सकती है, अब यहां पर मंगलवार दो-तिन दिन दूर था, उन्होंने शादी की पूरी preparation करने के लिए हां कर दिया था, शादी सक्सपूली होने भी वाली थी, पर बाद में नहीं हो पाई सभी के करन, क्योंकि उसने सभी से शादी कर ले, लेकिन अब खाली उन्हें reception करना है, तो भी वो organize करी नहीं पारे है, reception को मतलब शादी भारी होती है, कि reception भारी होता है, शादी में सारे रीती रिवाज परमपराएं होती है, लेकिन reception वैसा कुछ ही नहीं होता है, दूला दूलान बैसिकली बैढ़ते हैं स्टेज के अंदर, और वाकि मेहमान मेहमान आकर देखके चले जाते हैं, खाना भी खाकर चले जाते हैं, तो ये सीन होता है, पर सीरील के मेकर्स को इस्टोरी को खीचना है, तो उन्होंने किया ही किया है, आप चेलिए, मैं आपको एक और बात बताता हूँ, ये तो ये वीडियो की बात, अगर आप लास्ट तक रुके हैं, तो एक गाईज मेरी बात सुनकर जाएए, जैसे कि आप सभी को बताएं कि हम लोगों ने एक सीरीज स्टार्ट की थे, टॉक फे तरजट के नाम से कुछ एपिसोड उसके आएं भी है, तीन एपिसोड लगग आएं हैं अलग-अलग गैस्ट के साथ, और बहुत सारे लोग मुझसे इस बारे पूछ सेते कि अगर हम इन इस इंट्रिव का पार्ट बनना चाहते हैं, तो कैसे बन सकते हैं, तो दोस्तों आप सभी को बता दू, अगर आपको लगता है कि आपने कुछ ऐसा काम किया है, जिससे लोगों को मैसेज मिल सके, या फिर आप में कुछ यूनिक टैलेंट है, या फिर आपकी किसी जानकार में है, तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर DM कर सकते हैं, बिकॉज आपका ही ये यूट्यूब चैनल है, आप ही की वज़े से है, तो जरूर मुझे बहुत खुशी होगी, आप लोगों के साथ इंटर्व्यू करने के लिए अंदर, आफ लाइन का वादा नहीं करूँगा, कि सबसे के आफ लाइन हो जाएगा, लेकिन आप में उसे डन करकर अप्लोड कर सकते हैं, तो आप में से किसी के पास भी ऐसी कोई स्टोरी है, या टैलेंट है, या फिर स्टोरी है कि हमें जो है लोगों के सामने आना चाहिए, उसे बताना चाहिए, तो आप लोग मुझे बेजी चेक होकर इंस्टाग्राम पर डियेम कर सकते हैं, वहाँ पर मैं आपको रिप्लाइज जरूर दूँगा, और ज़्यादा हमाँ पर फॉल्वर्स नहीं है, तो कोई प्रॉब्लम भी नहीं आने वाली, और अगर आपका कोई वे सवाल है से जुड़ा तो शेर कर सकते हैं, और इस्टाग्राम पर सपोर्ट कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, यूजर नेम नजर आई रहा है, चैनल को सब्सक्राइब कर दीचिए, मैं मिलूँगा, आप सब इल्गों सेक लिए वीडियो में, जब तक के लिए, थैंक्यू दोस्तों,